अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं असलम आलम। आप तमाम दोस्तों को एक और नई वीडियो में welcome करता हूं। दोस्तों ये देख सकते हैं मेरे सामने यहाँ पर कितने बच्चे यहाँ पर खड़े हैं, जिसको मैं एक कंपटीशन में लेकर के आया हूँ। इसको करना ये है कि यहाँ पर दो निशान है, ये जो है ये निशान बड़े बच्चों के लिए है और ये निशान जो है छोटे बच्चों के लिए है। इसको करना सिर्फ ये है कि यहाँ से ऐसे खड़े होकर के गेंद को ऐसे फेंक करके, ऐसे फेंकने के बाद इसको इसमें डालना है। इसके अंदर में अगर जिसकी गेंद घुस जाएगी उसको दो मरतबा मौका मिलेगा। दोनों मरतबा अगर इसको गेंद को इसमें डाल देता है तो उसको यहाँ पर ये एक बिस्किट इनाम में मिलेगा आप लोगों के सामने में। और जो कामयाब नहीं हो पाएगा उसको यहाँ पर चॉकलेट मिलेगा। चॉकलेट भी यहाँ पर हम ला करके रखे हुए हैं। तो चलिए इस कंपटीशन को हम शुरू करते हैं। लेकिन उससे पहले दोस्तों आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि इस वीडियो को लाइक करके इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि हमारा हौसला बढ़ सके, हम इस तरह की खेल आप लोगों के सामने और भी लाते रहें। यहाँ से गेंद डालो, उसमें फेंक करके डालो, फेंक करके डालो, फेंको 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 फेंक दो, फेंक दो, फेंको गेंद फेंको इसमें। अहे शाबाश शाबाश शाबाश। लो एक बार और डालो और थोड़ा पीछे होकर के यहाँ से, यहाँ से डालो, चलो डालो। अहे नहीं हो पाया। चलो ये चॉकलेट लो, शाबाश, तुमको एक चॉकलेट मिला। चलो इधर इधर तुम्हारा नंबर खत्म हो गया।
अब यहाँ पर इस बच्चे की बारी आ चुकी है। ये बच्चा अपने ट्राई करते हुए, कोशिश करते हुए इसकी पहली कोशिश नाकाम हो चुकी है। अब देखते हैं कि दूसरी कोशिश में क्या होता है। दूसरी कोशिश भी यहाँ पर नाकाम हो चुकी है। तो इस तरह सिर्फ इसको यहाँ पर एक चॉकलेट से इक्तिफ़ा करना पड़ेगा। इसके बाद बारी बारी सारे बच्चे अपनी अपनी बारी जब आई तो सारे बच्चे यहाँ करके कोशिश की, लेकिन अभी तक किसी ने भी बिस्किट को जीतने में कामयाबी हासिल नहीं की है। तो हम चलिए आगे देखते हैं। इस वीडियो को थोड़ा सा हमने फास्ट फॉरवर्ड कर दिया है ताकि ये वीडियो ज़्यादा लंबी न हो, क्योंकि वीडियो लंबी हो जाती है तो लोग इसको देखना पसंद नहीं करते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं लड़का भी पहली कोशिश में नाकाम हो चुका है, दूसरी कोशिश इसकी कामयाब हुई। तो इसको भी यहाँ पर एक अच्छा वाला चॉकलेट दिया गया है। जिसकी कोई भी कोशिश कामयाब नहीं होती है उसको जो है कम कीमत वाली चॉकलेट दी जाती है, जबकि जिसकी एक कोशिश कामयाब होती है उसको उससे थोड़ा अच्छा चॉकलेट दिया जाता है। अब इस छोटे बच्चे की यहाँ पर हम देखते हैं क्या कर पाता है। इसकी पहली कोशिश नाकाम हो चुकी है और दूसरी कोशिश इसकी कामयाब हो गई है। और ये देख सकते हैं बच्चा किस तरह खुशी से उछलता कूदता हुआ नज़र आ रहा है। इसी के साथ यहाँ पर ऐसा लगता है कि पहला राउंड ख़त्म होने वाला है। तो पहला राउंड ख़त्म होगा तो हम दूसरा राउंड भी शुरू करेंगे।
उसमें सिर्फ हम एक बार की शर्त रखेंगे कि जो बच्चा एक बार में गेंद को अंदर में डाल देगा उसको बिस्किट मिल जाएगा। तो यहाँ पे देख सकती है पहला बच्चा है जो कि दो कोशिश किया और दोनों इसका कामयाब हो गया। तो इस तरह इसको जो है ये बिस्किट जीतने वाला पहला बच्चा बन गया। अब इसके बाद देखते हैं इसके पीछे में एक और छोटा सा बच्चा खड़ा है, ये बच्चा क्या कर पाता है। पहली कोशिश कामयाब रही इसकी। अब दूसरी कोशिश देखते हैं। दूसरी कोशिश भी इसकी कामयाब है और ये लगातार दूसरा बच्चा है जो कि बिस्किट जीतने में कामयाब हुआ है। इस तरह इसको भी यहाँ पर बिस्किट दिया गया। अब इस लड़के को भी हम देख लेते हैं क्या कर पाता है ये। दोस्तों यहाँ पर माइक का जो है साउंड का जो कुछ यहाँ पर गड़बड़ी थी, इसीलिए हमने ओरिजिनल साउंड को म्यूट कर दिया है और बाद में इस वीडियो को हम वॉइस ओवर कर रहे हैं क्योंकि साउंड इतना गड़बड़ हो गया था कि हमको मजबूरन वॉइस ओवर करना पड़ा बाद में। कोई भी कोशिश कामयाब नहीं हुई और ये लास्ट बच्चा है, इसकी दोनों कोशिश कामयाब हुई है और ये बिस्किट जीतने वाला तीसरा बच्चा है। अब यहाँ पर हम दूसरा राउंड शुरू करने वाले हैं क्योंकि अक्सर बेशतर बच्चे इसमें फेल हो गए थे। तो दूसरे राउंड में देखते हैं और ये देख सकते हैं कि पहले राउंड दूसरे राउंड में जो पहला बच्चा इसने गेंद फेंका तो वो कामयाब हो गया। यहाँ पर उसको बिस्किट मिलते हुए दूसरा बच्चा ये भी कामयाब हो गया, इसको भी बिस्किट मिलना चाहिए। और इसके बाद जितने भी यहाँ पर सारे बच्चे सामने आपको नज़र आ रहे हैं, सारे बच्चे अपनी बारी बारी में ट्राई करेंगे। जो भी कामयाब हो जाएगा तो उसको बिस्किट मिलेगा, जो कामयाब नहीं होगा उसको कुछ भी नहीं मिलेगा। अब इसके बाद देखते हैं बच्चा क्या कर पाता है। इसकी कोशिश नाकाम हो गई और ये कामयाब हो चुका है। ये बच्चा इसको दो मर्तबा मिला और ये दोनों मर्तबा बिस्किट जीतने में कामयाब हुआ। ये बच्चा यहाँ पर कामयाब हो चुका है जो कि पहली मर्तबा में फेल हो गया था। ये बच्चा नाकाम हो गया। तो दोस्तों यही थी आज की वीडियो, उम्मीद करता हूँ ज़रूर पसंद आई होगी। इस वीडियो को लाइक करके आगे शेयर करना मत भूलें। ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई या नहीं पसंद आई कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं ताकि हम अगली वीडियो उसी हिसाब से लाएं। अगर कुछ मशवरा देना चाहते हैं, सजेशन देना चाहते हैं, कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें।